नमस्कार दोस्तों दोस्तों अभी हम लोग क्या बात करने वाले हैं Pro Kabaddi के आज के के फर्स्ट मैच के बारे में, जो कि रात को आठ बजे खेला जाएगा Patna Pirates versus Haryana Steelers के बीच में। इसकी हम लोग यहाँ पे काफी ज्यादा डीपली बात करने वाले हैं। दोस्तों ये Pro Kabaddi का इस सीजन का मैच नंबर 45 होने वाला, जहां पे आप लोग पटना का फॉर्म देखोगे दोस्तों इस सीजन कुछ खास नहीं रहा। पॉइंट टेबल की तरफ चलते हैं और देखते हैं दोनों टीमों का पोजीशन किस तरीके से इस सीजन में चल रहा। तो दोस्तों सबसे पहले बात करूंगा मैं यहाँ पे Patna Pirates की। तो इस सीजन चल रही है नौवें पोजीशन पे। आप लोग देखोगे पटना ने दोस्तों टोटल सात मुकाबले खेले, सात में से सिर्फ तीन मुकाबले जीते हैं और चार मुकाबला पटना की टीम हार के आई है। वहीं मैं Haryana Steelers की बात करूंगा तो ये सीजन इनका बहुत ही अच्छा जा रहा है दोस्तों। इन्होंने भी देखो सात मुकाबले खेले, सात में से पांच मुकाबले जीते हैं, सिर्फ दो मुकाबले हारे हैं। और पॉइंट टेबल पर देखोगे नंबर फोर पे यहाँ पे जो है Haryana Steelers की टीम चल रही है। तो दोस्तों आप लोग कह सकते हो कि पटना के लिए मैच जीतना काफी ज्यादा जरूरी है, लेकिन Haryana Steelers की जो टीम है इस सीजन दोस्तों काफी अच्छा करी, तो ये भी कोशिश करेगी कि इस मैच को यहाँ पे बहुत अच्छे से विन करे। अगर आप लोग दोनों टीमों को यहाँ पे कंपेयर करोगे दोस्तों तो Haryana Steelers के यहाँ पे जो विनिंग चांसेस है वो अराउंड सेवेंटी परसेंट के आसपास इस मैच में रहेंगे। वहीं जो पटना की टीम है दोस्तों थर्टी परसेंट इनके भी चांस बनने की ये इस मुकाबले में विन करे, क्योंकि पटना के पास दोस्तों हर एक चीज में देख सकते हो आप लोग वैरायटी है, चाहे रेडिंग हो चाहे डिफेंस हो। अभी बात करने वाले हम लोग एक एक प्लेयर के बारे में, उनकी पोजीशन देखेंगे, उनका स्टैट देखेंगे। साथ में दोस्तों जो सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा उनका प्लेयर बैटल हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं, जिससे आपकी स्मॉल लीग तो दोस्तों क्लीन स्वीप रहेगी रहेगी, साथ में जो ग्रैंड लीग है उसके ऊपर भी जो आपका कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे क्लियर होने वाला। आपको पता चलेगा किस प्लेयर को कब लेना, कब ड्रॉप करना, कौन सा प्लेयर इस मैच में इंपॉर्टेंट रहेगा। ये सारे डाउट्स दोस्तों आपके प्लेयर बैटल से कंफर्म हो जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, पसंद आता वीडियो लास्ट में जाके एक लाइक कर देना। और दोस्तों फाइनल टीम फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम को भी आप लोग याद से ज्वाइन कर लेना, लिंक टॉप के कमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों दे रखा, तो वहां से जाकर आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। छह ग्रैंड लीग की टीमें भी आपको मिलती है दोस्तों। लास्ट जो मैच रहा था थोड़ी सी मिस हो गई थी हमारी ग्रैंड लीग। अगर आप लोग टेलीग्राम के ऊपर जाओगे दोस्तों तो आपको दिख जाएगा जो हमारा लास्ट का मैच था दोस्तों बहुत ही शानदार रहा था। सिर्फ एक प्लेयर की वजह से दोस्तों हमारे, और सिर्फ कैप्टन की वजह से, प्लेयर तो दोस्तों सारे के सारे हमारे ड्रीम टीम के थे, आप लोग यहाँ पे देखिए। बस कैप्टन हमें क्या करना था दोस्तों, अंकुश जूनियर को कैप्टन करना था। सिंपली इसी टीम से हम लोग यहाँ पे ग्रैंड लीग को विन कर लेते हैं। सातों के सातों ड्रीम टीम के प्लेयर है। यही सेम टीम दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे जो छह ग्रैंड लीग की टीमें दी थी उसमें दी दी हुई है, आप लोग यहाँ पे आके देख सकते हो। यही वो टीम है जो कि टीम नंबर फोर आपको दिख रही होगी। और यहाँ पे भी आप लोग आके देखोगे तो दोस्तों टीम नंबर फोर है। कुछ टाइम पहले दोस्तों आपको याद होगा कि हम लोगों ने ग्रैंड लीग को भी विन किया था, जिसका प्रूफ सारा का सारा मैंने टेलीग्राम के ऊपर देख रखा। देख सकते हो यहाँ पे फर्स्ट रैंक है मेरी। ऐसा नहीं कि सिर्फ मेरी है दोस्तों, जितने भी मेंबर्स हैं हमारे, जितने भी भाई लोग हैं जिसने सेम टीम से खेला होगा किसी भी ऐप के ऊपर, जैसे यहाँ पे विजन इलेवन के ऊपर देख सकते हो आप लोग, यहाँ पे भी फर्स्ट रैंक है, ठीक है। अदर जहां पे भी देखोगे दोस्तों आपको हर जगह आपको देख सकते हो फर्स्ट रैंक आपको दिखेगी, कितने भी मेंबर्स ने किसी भी बंदे ने खेला होगा हर जगह दोस्तों आपको फर्स्ट रैंक इसी टीम से देखने को मिली है, ठीक है। तो आज भी कोशिश करेंगे दोस्तों पूरी तरह से ग्रैंड लीग को विन करें। बाकी आप लोग पिन जो कमेंट है, पिन जो मैसेज है उनको टेलीग्राम के ऊपर जाके चेक करना, बहुत सारे ग्रैंड लीग के प्रूफ आपको दिख जाएंगे। Kabaddi ने दोस्तों क्रिकेट में भी हम लोगों ने ग्रैंड लीग विन किया, सारे के सारे प्रूफ आपको टेलीग्राम के ऊपर एंड यूट्यूब वीडियोस में भी दे रखे हैं, तो आप लोग वहां पे जाके चेक कर सकते हो, ठीक है।
अभी बात करने वाले दोनों टीमों के स्टार्टिंग सेवन के बारे में। सबसे पहले पटना की तरफ से बात करेंगे दोस्तों। इनके पास तीन वैरायटी ऑफ रेडर है। पहले सचिन तनवर, दूसरे मंजीत दहिया, तीसरे एम सुधाकर। मंजीत एंड सचिन तनवर दोनों के दोनों राइट से रेड करते हैं। एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है इन दोनों को। दोनों दोस्तों आपको पता मेन रेडर हुआ करते थे अपनी अपनी टीम के। मंजीत पहले हरियाणा में थे, अभी अपनी अपोजिट टीम के सामने ही खेलेंगे। तो मंजीत मेरे ख्याल से आज इंपॉर्टेंट हो सकता है, because ये जानते हैं कि हरियाणा में दोस्तों किस तरीके का डिफेंस है, कहाँ पर वीक पॉइंट है, तो सारी नॉलेज है इनको दोस्तों। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है आज मंजीत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जबकि मंजीत दोस्तों इस सीजन में कुछ खास नहीं कर पाए, एक भी सुपर टेन इनका नहीं है। लास्ट सेकंड में सबसे बेस्ट कैच है जहाँ पे आठ रेट पॉइंट है। इससे पहले देखो पाँच दो दो इस तरीके से इन्होंने रेट किया। ये दोनों के दोनों दोस्तों यहाँ पे राइट से रेट करेंगे। सचिन तनवर भी राइट से रेट करते हैं। इनका भी ये सीजन दोस्तों स्टार्टिंग में तो अच्छा जा रहा था, लेकिन अभी थोड़ा सा सीजन कह सकते हो आप लोग यहाँ पे सचिन तनवर का थोड़ा सा डाउन सा गया। लास्ट मैच खेला चार रेड पॉइंट थे दोस्तों, जिसमें से दो रेड बोनस थे, दो रेड टच थे एंड यहाँ पे दो सुपर टैकल इन्होंने किए थे। ये थोड़ा सा हमारे लिए पॉजिटिव था। बाकी इससे पहले देखो छह रेड पॉइंट एक टैकल, सात रेड पॉइंट, बारह रेड पॉइंट, चौदह रेड पॉइंट, चार रेड पॉइंट, चौदह रेड पॉइंट। स्टार्टिंग में तो अच्छे थे, लेकिन लास्ट के दो तीन मैचों में देखोगे बिल्कुल इनका फॉर्म दोस्तों थोड़ा सा आप लोग कह सकते हो कि काफी ज्यादा डाउन गया है, ठीक है। टीम में डेफिनेटली लेना, क्योंकि ये प्लेयर आप लोगों के लिए पता है कि सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे मेन लीडर है टीम का। बाकी आज के लिए मुझे लग रहा है कि मंजीत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, because दोस्तों हरियाणा के सामने खेलेंगे और पहले हरियाणा के ही मेन लीडर मंजीत हुआ कर सकते थे हुआ करते थे। ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको बहुत कम लोग बताएंगे, जिनको बहुत डीप नॉलेज है Kabaddi का, वही आपको ये चीज़ें बता पाएगा, ठीक है। एम सुधाकर की बात करूंगा दोस्तों, युवा Kabaddi से आया। जब आपको पता कोई इस बंदे को जानता भी नहीं था, तब से मैंने आपको इस बंदे के बारे में बताया। इसके रिकॉर्ड आपके सामने रखे दोस्तों। उस टाइम पे युवा Kabaddi का टॉप का ये रेडर था। रिफ्लेक्सेस बहुत अच्छे दोस्तों, जिस तरीके से रेड करने जाता अनप्रेडिक्टेबल रेडर बन जाता दोस्तों। और डिफेंस साइड कितना भी स्ट्रॉन्ग है वहां से पॉइंट निकालने में सक्षम है। बहुत अच्छा रेडर है। लास्ट सेकंड में भी सुपर टेन लगा चुका है। इससे पहले भी सुपर टेन लास्ट जो मैच खेला वहां पे भी पांच रेड पॉइंट है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों एम सुधाकर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेफ्ट से रेड करता बहुत तगड़ा रेडर है और जो खासकर इस सीजन का सुपरस्टार आप लोग कह सकते हो वो बन सकता है, क्योंकि इस बंदे के ऊपर पूरी की पूरी स्किल है, ठीक है। थोड़ा सा अगर मैं कहूँ कि दोस्तों थोड़ा और ज़्यादा मौका एम सुधाकर मिलता तो डेफिनेटली ये बंदा आप लोग के लिए बहुत अच्छा की प्लेयर बन सकता है, ठीक है। डिफेंस की तरफ चलते हैं। साजिन चंद्रशेखर या फिर मनीष दुल में से कोई एक खेलेगा दोस्तों लेफ्ट कवर पे। दोनों के दोनों एवरेज है, तो आप लोग ग्रैंड के ऊपर ट्राई करना। अंकित जो कि स्टार्टिंग में आते ही हाई फाइव लगाया था लेफ्ट कॉर्नर से, लास्ट में जो एक भी टैकल पॉइंट नहीं ले पाए। तो दोस्तों आज के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, player to watch out list में ये भी रहेगा, क्योंकि अच्छा डिफेंडर है दोस्तों, किसी भी दिन आप लोग के लिए बहुत अच्छे पॉइंट ला के दे सकता है। लास्ट सेकंड में जो भी तीन टैकल पॉइंट थे, पॉइंट तो लेता ही लेता है दोस्तों, लेकिन लास्ट के मैच कह सकते हो आप लोग कि उतने अच्छे इस बंदे के नहीं जा रहे हैं जिस तरीके से स्टार्टिंग में जा रहे थे, ठीक है। किशन दुल इस सीजन में तो दोस्तों किशन दुल ने तबाही मचा रखी है, एक भी मैच ऐसा नहीं जा रहा जहां पर ये बंदा जो है दोस्तों पॉइंट नहीं लेके आ रहा। डेफिनेटली टीम में होना चाहिए एंड सीवीसी भी कर सकते हो, राइट कॉर्नर से अच्छा डिफेंस करेगा, ठीक है। नीरज कुमार की बात करूंगा दोस्तों, लास्ट के दो मैचों में एक भी पॉइंट नहीं है, लेकिन इस मैच के लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट लग रहा है राइट कवर से, because दोस्तों हरियाणा के सामने इसका रिकॉर्ड काफी जबरदस्त है, तो ये चीज़ ध्यान देना आप लोग थोड़ा नीरज कुमार के ऊपर आज।
अब बात करेंगे Haryana Steelers की दोस्तों, भले इनके जो मेन लीडर है सिद्धार्थ देसाई वो नहीं चल पा रहे, उसके बावजूद भी टीम का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, सात में से भाई पांच विन किए, तो कहीं ना कहीं कह सकते हो आप लोग कि टीम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सिद्धार्थ देसाई चले ना चले, इनके पास दोस्तों देख सकते हो एक शिवम पात्रे जो कि सिद्धार्थ देसाई की जगह पर खेला था, लास्ट मैच में बंदा सब्स्टिट्यूट के तौर पे आया और आठ रेड पॉइंट लेके गया, ठीक है, जिसमें से चार रेड बोनस थे, चार रेड टच थे, इससे पहले बारह रेड पॉइंट है। तो मेरे ख्याल से शिवम पात्रे की जगह फिक्स होनी चाहिए स्टार्टिंग सेवन में, सब्स्टिट्यूट में भी रहेगा तो आप लोग डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो कि because काफ़ी अच्छा रेड कर रहा है, ठीक है। लास्ट मैच में इन्होंने के प्रपंजन को खिलाया था आशीष की जगह पे, जो कि के प्रपंजन एक लेफ्ट रेडर है, आशीष राइट रेडर है, ठीक है। वही मैं बात करूंगा दोस्तों प्रपंजन की, तो ये भी मल्टी पॉइंट लेके आते हैं, जब भी टीम मौका देती है तो कभी भी आप लोग के लिए हिट एंड मिस प्लेयर हो सकते हैं। जैसे श्रीकांत यादव है ना, वैसे पर्सनैलिटी इनकी भी है दोस्तों, और किसी भी दिन ये भी मल्टी पॉइंट लाने में सक्षम है, पावरफुल टाइप के रेडर है दोस्तों। दो तीन डिफेंडर इनको चाहिए होते हैं तब जाके ये रुकते हैं, अदरवाइज नहीं रुकते हैं। और मैक्सिमम टाइम आप लोग देखोगे मल्टी पॉइंट लाने में हाँ कह सकते हो काफ़ी स्पेशलिस्ट है, ठीक है। विनय तेवतिया जो कि इस सीजन में काफ़ी ज़्यादा प्रभावित किया इन्होंने, राइट से रेट करेगा बंदा, इस टीम का मेन रेडर अभी आप लोग कह सकते हो, because दोस्तों जिस तरीके से ये रेट कर रहे हैं उस तरीके से कोई और कर नहीं रहा टीम में, और रेडिंग में टीम थोड़ी सी आप लोगों को संतुलित दिखती होगी, उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आपको नहीं दिख रही होगी यार एकदम से ऐसा रेडर है कि बीस बीस पच्चीस पच्चीस पॉइंट लेके आ रहा। हर कोई दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो रेडिंग में थोड़ा थोड़ा अपना कॉन्ट्रीब्यूशन कर रहा, चाहे प्रपंजन हो, चाहे यहाँ पे विनय तेवतिया हो, चाहे दोस्तों यहाँ पे आशीष हो, चाहे सिद्धार्थ देसाई हो, चाहे यहाँ पे जो नए इनके रेडर खेले शिवम पात्रे हो, ठीक है। हर कोई दोस्तों अपना एक बैलेंस सा कॉन्ट्रीब्यूट यहाँ पे कर रहा है। अब डिफेंस के बारी है, ठीक है। डिफेंस में टीम ने झंडे गाड़े, चाहे दोस्तों यहाँ पे आप लोग मोहित खलीर को लेफ्ट कॉर्नर से ले लो, देख सकते हो यहाँ पे बैक टू बैक अच्छा परफॉर्म कर रहा है, एक हाई फाइव भी सीजन में लगा चुका, हर एक मैच ऐसा गया जहाँ पे पॉइंट निकाले। चाहे दोस्तों जयदीप कुलदीप हो जो कि लास्ट मैच के सुपरस्टार थे, हाई फाइव लगाया था, छह टैकल पॉइंट एक सुपर टैकल, इससे पहले भी एक बार हाई फाइव लगा चुका है, यानी कि इस सीजन के दो हाई फाइव हो चुके हैं लेफ्ट कवर से, तो लेफ्ट का साइड तो इनका बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। राइट साइड में भी आप लोग देखोगे, देखो राहुल सेतपाल ने हाई फाइव लगाया लास्ट के मैच में, यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों पांच टैकल पॉइंट है जिसमें से दो सुपर टैकल भी है राइट कॉर्नर से, एंड यहाँ पे मोहित नांदल यहाँ पे राइट कवर से, ठीक है। तो राइट कवर से दोस्तों इन्होंने भी देख सकते हो आप लोग हाई फाइव लगाए एक, तो हर एक प्लेयर ऐसा है दोस्तों जिसने हाई फाइव लगाया डिफेंस में, तो आप लोग कह सकते हो कि डिफेंस में टीम जो यहाँ पे हरियाणा की है काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, भले रेडिंग में थोड़ी सी आपको संतुलित दिखती है, लेकिन डिफेंस वाइज देखोगे तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आपको यहाँ पे जो है हरियाणा की टीम मिलने वाली, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे प्लेयर बैटल की बात करेंगे, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों पटना की तरफ से, तो दो इनके main raider Sachin Tanwar and Manjeet दोनों मिला के अराउंड सेवेंटी परसेंट रेड करते हैं, ठीक है। और दोनों की रेड कहाँ से रहती है, राइट से। राइट से रेड रहेगी तो लेफ्ट साइड पे जाएंगे, लेफ्ट कॉर्नर पे कौन है, मोहित खलीर, जो कि एक हाई फाइव भी लगा चुके हैं, अच्छा सीजन इनका भी चल रहा, लेकिन सचिन तनवर थोड़ा एक्सपीरियंस ज़्यादा तो हो सकता है यहाँ पे थोड़ा बाजी मार ले, इनको सपोर्ट मिलेगा मोहित नंदल का जो कि बहुत तगड़ी फॉर्म में चल रहे हैं। तो डेफिनेटली दोस्तों मोहित एंड मोहित नंदल मिलकर यहाँ पे रोक सकते हैं सचिन तनवर को, थोड़ा सा कॉम्बिनेशन इनका आना चाहिए। बाकी सचिन तनवर भी उतनी तगड़ी फॉर्म में नहीं है कि यहाँ पे मैक्सिमम पॉइंट लेके जाए, ठीक है। हो सकता है एक दो बार आउट करे सचिन तनवर इनको, लेकिन एक दो बार ये भी डेफिनेटली सचिन तनवर को टैकल करेंगे। तो प्लेयर बैटल ये इक्वल होने वाला है, यानी कि दोनों एक दूसरे पर भारी पड़ेंगे। मंजीत थोड़ा सा दोस्तों मैं कह सकता हूँ कि मंजीत ने पहले यहाँ पे मोहित खलील के सामने तो रेड नहीं किया, लेकिन दोस्तों मोहित नंदल के सामने रेड कर रखी, तो हो सकता है मोहित नंदल को टारगेट करने की कोशिश करेंगे। खलीर वैसे भी नए प्लेयर है, तो यहाँ से मुझे लगता है अगर यहाँ पर दोस्तों मंजीत दहिया को मौका मिलता तो मंजीत दहिया आज काफ़ी पॉइंट निकालने में सक्षम हो सकता है, सचिन तनवर से ज़्यादा पॉइंट आज लेके जा सकता है, ठीक है। सुधाकर की बात करूंगा, लेफ्ट से बंदा रेड करेगा, इंपॉर्टेंट हो सकता है आज because left से रेड करेगा। राहुल सेतपाल के सामने जाएंगे, एक मैच दोस्तों यहाँ पे हाई फाइव जरूर गया, लेकिन दो मैच ऐसे भी गए जहाँ पे एक भी पॉइंट राहुल सेतपाल को नहीं मिले। इनको सपोर्ट थोड़ा सा जयदीप कुलदीप का मिलेगा, तो जयदीप कुलदीप और राहुल की अगर जोड़ी सही से चलेगी तभी दोस्तों यहाँ पे जो एम सुधाकर है उनको रोक पाएगी, अदरवाइज यहाँ पे जो दोस्तों बाजी मारेगा वो मारेगा यहाँ पे एम सुधाकर, ठीक है। तो सबसे अच्छा प्लेयर बैटल मुझे यही दिख रहा कि Manjeet M Sudhakar versus Jaideep Kuldeep, because दोनों के दोनों एग्रेसिव, एक एग्रेसिव रेडर है, एक एग्रेसिव डिफेंडर है, तो दोनों में से दोस्तों देखते हैं आज कौन विन करेगा। यहाँ पे ये नहीं कह सकता मैं कि एम सुधाकर ही विन करेंगे या फिर जयदीप कुलदीप ही विन करेंगे, क्योंकि दोनों यार ऐसे हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं राहुल सेतपाल को तो ले ही नहीं रहा हूँ प्लेयर बैटल में, मैं ले रहा हूँ जयदीप वर्सेस एम सुधाकर, क्योंकि दोनों के जो दोस्तों यहाँ पे एग्रेशन है ना, एक का रेडिंग में तो एक का डिफेंस में, तो दोनों एक दूसरे पर भारी पड़ने की आज कोशिश करने वाले हैं, ठीक है। तो ये प्लेयर बैटल रहेगा। अब दूसरी टीम की देखते हैं, हरियाणा के रेडर लेके चलते, सिद्धार्थ देसाई लेफ्ट से रेड करेंगे, के प्रभंजन लेफ्ट से रेड करेंगे, दो इनके लेफ्ट के रेडर है, ठीक है। शिवम पात्रे अगर खेलेंगे तो दोस्तों ये राइट से रेड करते हैं, बाकी सिद्धार्थ देसाई लेफ्ट से रेड करेंगे। तो कह सकते हो दोस्तों 50% रेट इनके जो है लेफ्ट से रहेगी, 50% लेफ्ट से रेट रहेगी तो राइट साइड पे जाएंगे जहाँ पे किशन धुल है। तो दोस्तों सिंपली यहाँ पे जो प्लेयर बैटल रहेगा इसमें किशन धुल थोड़ा विन कर सकते हैं, because इस सीजन काफी अच्छा चल रहा। इनको सपोर्ट थोड़ा सा यहाँ पे दोस्तों स्लो सपोर्ट मिलता है साजिन का और मनीष धुल का। कभी कभी ये लोग बहुत एडवांस चले जाते हैं, जैसे साजिन चंद्रशेखर है काफ़ी एडवांस चले जाते हैं, कभी कभी दोस्तों जो है ये टैकल में ही इनिशिएट नहीं होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बात करूंगा दोस्तों किशन धुल की, तो यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी ये प्लेयर बैटल रहेगा, चाहे प्रपंजन खेले चाहे दोस्तों यहाँ पे सिद्धार्थ देसाई खेले, तो ये थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी रहेगा। अब राइट से जो रेड करेगा चाहे आशीष हो चाहे यहाँ पे विनय तेवतिया हो चाहे दोस्तों शिवम पात्रे हो, राइट से भी इनकी फिफ्टी परसेंट रेट रहने के चांसेस है, because दो लेफ्ट रेडर खिलाएंगे या दो राइट रेडर, ऐसा हो सकता, या फिर दो राइट रेडर खिलाए या फिर एक लेफ्ट। तो वो चीज़ मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर कंफर्म कर दूंगा कि कौन से इनके रेडर खेले, because raiding में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आपको हरियाणा की तरफ से देखने को मिले। अगर देखो राइट से रेड करेंगे विनय और आशीष, तो दोस्तों ये जाएंगे लेफ्ट साइड पे, जहां पे कौन है अंकित। अंकित थोड़ा सा फॉर्म अभी डाउन गई है तो अप करने का मौका है, because आशीष को तो ये लोग पकड़ ही सकते हैं, भले यहाँ पे विनय थोड़ा सा अच्छा इस सीजन कर रहे हैं तो आज विनय को ना पकड़े, बट यहाँ पे आशीष को पकड़ने की कोशिश अंकित को करनी चाहिए। और अंकित को सबसे अच्छा सपोर्ट मिलेगा नीरज कुमार का, तो नीरज कुमार दोस्तों इसीलिए इंपॉर्टेंट है, because Neeraj Kumar के सामने दोस्तों कौन कौन जाएंगे, शिवम पात्रे इनके सामने जाएगा, आशीष इनके सामने जाएगा और विनय तेवतिया इनके सामने जाएंगे, ठीक है। तो अंकित एंड नीरज के पास आज अच्छा मौका है कि अच्छे पॉइंट यहाँ पे लेके आए, एटलीस्ट तीन तीन टैकल पॉइंट निकाले, तो दोनों इंपॉर्टेंट आज मुझे लग रहे हैं, ठीक है। तो ये रहेगा दोस्तों आज का प्लेयर बैटल। अब चलते हैं टीम की तरफ, तो आई होप आपको प्लेयर बैटल पसंद आया होगा। पसंद आए तो दोस्तों यार वीडियो को अब जाके आप लोग लाइक कर सकते हो। चलो सिंपली आपको टीम दिखा देता हूँ, because सारी चीज़ें हम लोग ऑलमोस्ट क्लियर कर चुके हैं। Captaincy Sachin Tanwar, vice captaincy Vinay Tewatia को दी है। एक आप लोग के लिए अच्छा कैप्टन और बता रहा हूँ, वो है दोस्तों एम सुधाकर। हो सकता है मेरा आज का कैप्टन जो है एम सुधाकर रहे स्मॉल लीग में। तो ये जो फाइनल अपडेट है आफ्टर लाइन भी आपको बता पाऊंगा टेलीग्राम के ऊपर, इसीलिए अभी कंफर्म नहीं कर सकता।
बाकी दोस्तों वीडियो पसंद आई एक लाइक कर देना, पहली बार चैनल तक पहुंचे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।